Hello everyone, welcome to my YouTube channel UNIPEAK. आज की वीडियो में हम जानेंगे how nutrients get replenished into the soil. Replenish मतलब रिफिल कैसे होते हैं न्यूट्रिशन soil में। तो सबसे पहले क्या होता है, प्लांट जो यूज़ करते हैं nutrients जैसे कि nitrogen, phosphorus और potassium, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है प्लांट्स की ग्रोथ के लिए, जो कि soil में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और जो भी ये न्यूट्रिश न्यूट्रिएंट है soil में, ये क्या होता है, डिक्रीज़ हो जाते हैं समय के साथ साथ, जैसे जैसे क्रॉप्स हम ज़्यादा उगाना शुरू कर देते हैं। तो इन्हें दोबारा मीन्स दोबारा रीप्लेनिश, रीफिल करने के लिए nutrients, मतलब कि जो nitrogen, phosphorus, potassium soil में दोबारा रीप्लेनिश करने के लिए फार्मर क्या करते हैं, fertilizers का यूज़ करते हैं, मैन्योर्स का यूज़ करते रहते हैं पीरियोडिकली, ठीक है, करते रहते हैं जब भी ज़रूरत हो। तो मैन्योर जो होता है वो ऑर्गेनिक मैटर है, मीन्स उसमें कोई भी केमिकल्स यूज़ नहीं होते हैं, ह्यूमस होता है उसमें, ह्यूमस एंड काफ़ी तरह के न्यूट्रिएंट होते हैं। वेयरएज़ फर्टिलाइज़र केमिकल सब्सटेंस होता है जो कि न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है soil को ताकि वो अच्छी तरह ग्रो करे, ठीक है। तो एक न्यूट्री जो nitrogen fixation natural method है जिससे कि हम soil nitrogen soil में nitrogen हम रिप्लेनिश कर सकते हैं। जैसे कि हमने पढ़ा था पिछले वीडियोस में कि सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है Rhizobium bacterium में और लेग्यूमिनस प्लांट के बीच में। तो जो Rhizobium होता है वो क्या कन्वर्ट करता है, atmospheric nitrogen को एक नाइट्रोजनस कंपाउंड में कन्वर्ट करता है ताकि वो प्लांट्स यूज़ कर सकें अपनी ग्रोथ के लिए। वेयरएज़ जो फार्मर होता है वो ग्रो करते हैं प्लांट, जैसे कि बीन्स पीस करते रहेंगे, वो अपने क्रॉप्स के साथ ऑल्टरनेटली टिवली ग्रो करते रहते हैं ताकि nitrogen उसमें रिफिल हो सके, रिप्लेनिश हो सके, उनके कंटेंट ज़्यादा हो soil में, ताकि हम जो भी फसल हो वो अच्छी तरह हो, ठीक है। सो यहाँ पे आपका ये वाला चैप्टर ख़त्म होता है, ठीक है। तो आने वाले वीडियो लेक्चर्स में हम डिफरेंट चैप्टर करेंगे जिसका नाम है न्यूट्रिशन इन एनिमल। अभी हमने कंप्लीट किया न्यूट्रिशन इन प्लांट। अगर आपको कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और अगर आपको वीडियो पसंद हुई आप लाइक कर सकते हैं। Thank you for watching it.